tractor की आवाज से जुड़ी पुनर्जन्म की दास्तां तीन साल के Mohit ने सुनाई अपनी मौत की कहानी। आइए जानते हैं इस हैरान कर देने वाली घटना के बारे में। Jhalawar के खजूरी गांव में एक पुनर्जन्म की घटना सामने आई है। यहाँ तीन साल का एक बच्चा जिसका नाम Mohit है, वो खुद का नाम Toran बताता है और tractor की आवाज सुनते ही डर कर रोने लगता है। धीरे धीरे अपने पिछले जन्म के माँ बाप और मौत का कारण भी बताने लगा। पहले तो परिवार के लोगों को इस पर भरोसा नहीं हुआ, लेकिन जब उन्होंने इसकी पड़ताल की तब पता चला कि बच्चा अपने पिछले जन्म की तो जो बातें बता रहा है वो सब सही है। परिवार ने Mohit को मृतक Toran के माता पिता सहित रिश्तेदारों से उसे मिलवाया तो उसने सबको पहचान लिया। परिवार के साथ ही क्षेत्र के लोगों में भी बच्चे का ये दावा कौतूहल का विषय बन गया। Mohit के पिता ओंकार लाल मेहर ने बताया कि Mohit जन्म से ही tractor की आवाज सुनकर डरता था और रोने लग जाता था। उस समय वो बोल नहीं पाता था। जब वो बोलने लगा तो अपना नाम Toran बताने लगा। मामले की जांच पड़ताल की गई तो पता चला कि आज से लगभग 16 साल पहले Manoharthana क्षेत्र के कोलूखेड़ी कला में रोड निर्माण काम में मजदूरी करने गए खजूरी के रहने वाले 25 साल के Toran धाकड़ पुत्र कल्याण सिंह धाकड़ की tractor के नीचे दबने से मौत हो गई। बेटे की मौत के बाद माता पिता मकान बेचकर मध्य प्रदेश के गुना जिले के शंकरपुरा गांव में रहने चले गए। Toran की एक बुआ नथियाबाई धाकड़ खजूरी में ही रहती है। सूचना मिलने पर जब पहुंची तो Mohit ने उसे पहचान लिया और उसकी गोद में जाकर बैठ गया। इसके बाद Toran के माता पिता को सूचना दी गई और जब वो आए तो तीन साल के बच्चे ने उन्हें भी पहचान लिया। Toran के पिता कल्याण सिंह धाकड़ ने बताया कि उनके बेटे की मौत के बाद अभी तीन साल पहले ही गया में विधि विधान से तर्पण किया गया था। सूचना मिलने पर खजूरी में आकर Mohit से मिले तो उसने पहचान लिया। उससे मिलकर लगा जैसे हादसे में जान गंवा चुके उसका बेटा Toran फिर से लौट आया हो। Mohit से उसका नाम पूछने पर वो खुद को Toran ही बताता है। Toran को अपनी बुआ से काफी ज्यादा लगाव था और Mohit को भी। तो आपका इस पुनर्जन्म जैसी घटना के बारे में क्या कहना है, नीचे हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए और इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।